मुंबई पुलिस की SIT टीम ने अब shahrukh khan की मैनेजर Pooja Dadlani को समन भेजा है। जानकारी के मुताबिक मुंबई पुलिस की SIT टीम से समन मिलने पर Pooja Dadlani ने तबीयत खराब होने का हवाला देते हुए कुछ और समय की मांग की है। क्रूज ड्रग्स केस में नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो यानी कि ncb के अधिकारियों द्वारा जबरन वसूली करने के आरोप की जांच कर रही मुंबई पुलिस अपनी इन्वेस्टिगेशन का दायरा बढ़ा रही है। मुंबई पुलिस की SIT टीम ने अब shahrukh khan की मैनेजर Pooja Dadlani को समन भेजा है। जानकारी के मुताबिक मुंबई पुलिस की SIT टीम से समन मिलने पर Pooja Dadlani ने तबीयत खराब होने का हवाला देते हुए और समय की मांग की है। मुंबई पुलिस किरण गोसावी के एक्सटॉर्शन मामले की जांच कर रही है। इस मामले में Pooja Dadlani को भी पूछताछ के लिए समन भेजा गया है, लेकिन उन्होंने और समय मांगा है। यह समन शनिवार को पेश होने के लिए था। दरअसल पूरा क्या मामला है इस बारे में चलिए आपको बताते हैं। दरअसल ncb के गवाह प्रभाकर सैल ने अपने हलफनामे में अभिनेता shahrukh khan की मैनेजर Pooja Dadlani की जिस मर्सिडीज कार का जिक्र किया था, उसकी सीसीटीवी फुटेज कुछ समय पहले मुंबई पुलिस को लोअर परेल से मिली थी। पुलिस ने इस बात की पुष्टि की थी कि Pooja Dadlani की कार देखी गई है, लेकिन फुटेज में जो महिला दिखाई दे रही है वो Pooja Dadlani ही थी, इस बात की कोई भी पुष्टि नहीं हो पाई थी। इस पूरे मामले की जांच SIT कर रही है। ncb के गवाह रहे किरण गोसावी ने shahrukh khan की मैनेजर Pooja Dadlani को पैसे के बदले aryan khan की गिरफ्तारी रोकने का भरोसा दिलाया था। प्रभाकर सैल ने दावा किया था कि ncb की कार्रवाई के बाद shahrukh khan की मैनेजर Pooja Dadlani और सैम डिसूजा से मिले थे। सैल के दावे के बाद पुलिस ने इस एरिया में सीसीटीवी फुटेज खंगाले, जिसमें ददलानी की ब्लू मर्सिडीज के साथ गोसावी और डिसूजा की इनोवा एसयूवी मिलने की बात सामने आई थी। वहीं SIT इस मामले में Pooja Dadlani का भी बयान दर्ज करेगी।